Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हमारा राजस्थान के प्रमुख दुर्ग चल रहे हैं, जिसमें हमने कंप्लीट कर लिए थे गिरी दुर्ग, ठीक है। तो उसके बाद जो दुर्ग हम पढ़ेंगे वो ज़्यादा नहीं है आप लोगों के। तो चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं धानवन दुर्ग। तो धानवन दुर्ग क्या होते हैं? जो कि मरुस्थल में बने होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। जो दुर्ग मरुस्थल में बने होते हैं उन्हें धानवन दुर्ग की कैटेगरी में रखा जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहला किला जो है वह है जैसलमेर का किला, जैसलमेर दुर्ग। तो राजस्थान की स्वर्ण नगरी कहे जाने वाले जैसलमेर में त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित पत्थरों से बना हुआ है यह किला, ठीक है। तो पीले पत्थरों से बना हुआ है और इसीलिए इसे सोनार का किला भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह सोने की तरह चमकता है। जब इस पर सनलाइट पड़ती है तो वो ऐसे दिखाई देता है जैसे कि पूरा सोने का बना हुआ हो, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको बताया कि पीले पत्थरों का प्रयोग किया गया है। इसका निर्माण 1155 ईस्वी में भाटी शासक राव जैसल ने करवाया था, ठीक है, याद रखिएगा। जैसलमेर दुर्ग जो है वो कहाँ है? त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित है और पीले पत्थरों का इसमें यूज हुआ है। इसे सोनार का किला भी कहते हैं और इसका निर्माण करवाया था राव जैसल ने। दुर्ग के चारों ओर विशाल मरुस्थल है। तो जैसलमेर साइड में जब हम जाते हैं तो वहां हमको क्या मिलता है? विशाल मरुस्थल मिलता है, वहां धोरे मिलते हैं, टीले मिलते हैं, ठीक है, रेत बहुत ज्यादा वहां पर दिखाई देता है। तो ऐसी जगह पर जैसलमेर का किला बना हुआ है। तो इसके लिए एक कहावत जो है वह प्रचलित है और वह क्या है कि यहाँ पत्थर के पैर, लोहे का शरीर, काठ के घोड़े पर सवार होकर ही पहुंचा जा सकता है। यानी कि जैसलमेर के किले तक पहुंचने के लिए हम आराम से नहीं पहुंच सकते हैं, क्योंकि रेत होता है तो रेत में चलना मुश्किल होता है और ऊपर से इतनी गर्मी होती है मई जून के समय में कि वहां से जाना मुश्किल होता है। तो इसीलिए ये कहावत कही गई है कि पत्थर के तो पैर होने चाहिए ताकि वहां से निकला जा सके और लोहे का शरीर होना चाहिए जो कि इतनी तपती जो गर्मी होती है उसको सहन कर सके और काठ के घोड़े पर सवार होकर ही पहुंचा जा सकता है। इंपॉर्टेंट लाइन है, ये कहावत जो है आपके एग्जाम में आ चुकी है कि किस किले के बारे में कहा गया है कि पत्थर के पैर, लोहे का शरीर और काठ के घोड़े पर सवार होकर ही वहां पहुंचा जा सकता है। याद रखिएगा, ऐसे ही ये लाइन नहीं लिखी गई है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पहले आ चुकी है। बिना चूने के केवल बड़े-बड़े पत्थरों को परस्पर जोड़कर खड़ा किया गया है और इसकी जो छत है वह लकड़ी की बनी है। तो मैंने आपको अभी बताया।
कि इस तरीके से जो पीले पत्थर हैं इनका यूज़ किया गया है और ऐसे पीले पत्थर जो हैं इनको जोड़ जोड़ कर जोड़ जोड़ कर जो है इनको बनाया गया है और इसकी जो ऊपर जो है छत वह लकड़ी की बनी हुई है, ठीक है। और जैसे ही सूरज की रोशनी इस पर पड़ती है तो यह इतना अच्छे तरीके से सोने की तरह चमकता है, इसीलिए इसे सोनारगढ़ भी कहते हैं। अंगड़ाई लेता हुआ सिंह, तो इसे देखकर ऐसे लगता है जैसे कि शेर जो है वह अंगड़ाई ले रहा हो, या ऐसे लगता है कि लंगर डाले हुए जहाज़ के समान यह प्रतीत होता है, ठीक है। तो ये कुछ कहावतें टाइप में है, ये भी आप याद रखेंगे। अब देखिए जैसलमेर दुर्ग जो है इसमें ढाई साके हुए, तो ढाई साके जो हैं वो कब हुए थे? तो देखिए एक जो साका है वह बारह सौ निन्यानवे ईस्वी के लगभग माना जाता है, जब अलाउद्दीन खिलजी जो है यहाँ आक्रमण करता है और यहाँ के शासक होते हैं मूलराज, ठीक है। तो उसके बाद जो है 1355 ईस्वी में जब फिरोज तुगलक आता है और यहाँ के जो शासक होते हैं रावल दूदा, तो यहाँ पर आक्रमण करता है। तो दो साके तो ये हो गए और तीसरा साका जो है वो कब होता है? 1550 ईस्वी में राव लूणकरण के समय। तो राव लूणकरण जो है वो कौन है? जो रानी उमादे थी, रूठी रानी, उनके पिताजी का नाम था राव लूणकरण। यहाँ पर केसरिया तो होता है लेकिन यहाँ जौहर नहीं होता है, ठीक है, इसीलिए इसे अर्ध शाखा कहा जाता है। तो दो और आधा क्या हुआ? ढाई साके, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा, केवल इतना ही पूछा जाता है इसके बारे में कि ढाई साके के लिए कौन सा दुर्ग प्रसिद्ध है, याद रखना है जैसलमेर दुर्ग। ये भी पूछा जा सकता है कि अर्ध साका जो है वह किसे कहते हैं। तो देखिए साका जो है वो कब होता है? जब केसरिया और जौहर होता है, लेकिन जिस साके में जौहर नहीं हुआ तो वह अर्ध साका कहा गया। इसका जो मुख्य प्रवेश द्वार है वह आश्रय पोल है और इस दुर्ग में देखिए बादल विलास, जवाहर विलास, पार्श्वनाथ और ऋषभदेव मंदिर, याद रखिएगा यहाँ पर जो जैन मंदिर हैं वह भी बने हुए हैं, पार्श्वनाथ और ऋषभ देव जी का मंदिर। रंग महल है, मोती महल है, गज विलास इस किले में मौजूद है। प्राचीन पांडुलिपियों के संग्रहालय के कारण भी प्रसिद्ध है। ये भी लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो प्राचीन पांडुलिपियां जो हैं यहाँ पर रखी हुई हैं तो यहाँ संग्रहालय बना हुआ है, तो जिसके लिए भी जैसलमेर दुर्ग को जाना जाता है।
सत्यजीत रे ने सोनार किला नामक जो है वो मूवी बनाई थी। तो ये मैंने इसी तरीके से लिख दिया है, तो ये जो है एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी आप याद रखें। नेक्स्ट देखिए जूनागढ़, जो कि कहाँ है? बीकानेर में, ठीक है। और यह एक धानवन दुर्ग भी है और पारिख दुर्ग भी है, यानी कि ये मरुस्थल में भी बना हुआ है और इसके अलावा इसके चारों तरफ क्या है? खाई बनी हुई है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था कि पारिख दुर्ग क्या होते हैं, जिनके चारों ओर बहुत बड़ी खाई बनी होती है, तो उन्हें हम कहते हैं पारिख दुर्ग, ठीक है। इसकी आकृति जो है वह चतुष्कोणीय आकृति है और इसका निर्माण करवाया था पंद्रह सौ नवासी ईस्वी में महाराजा राय सिंह ने, ठीक है। इसकी नींव किसने रखी थी? महाराजा राय सिंह ने रखी थी। दुर्ग की प्राचीर एवं अधिकतर निर्माण कार्य लाल पत्थरों से हुआ है। अभी जैसलमेर का किला जो हमने देखा था वह पीले पत्थरों से बनाया गया है, वहीं पर जूनागढ़ लाल पत्थरों से बना हुआ है, इसीलिए इसे हम लालगढ़ भी कहते हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना है इसमें कि लालगढ़ जो है वो कहाँ है, बीकानेर में है, या जूनागढ़ कहाँ है, बीकानेर में है। दुर्ग का आंतरिक द्वार जो है सूरजपोल दरवाजे पर राय सिंह की प्रशस्ति उत्कीर्ण है, जिसके रचयिता जो हैं जयता कवि हैं। जिसके रचयिता कौन है? जयता है। सूरजपोल के दोनों तरफ जयमल और फत्ता की हाथी सवार मूर्तियां स्थापित हैं। तो ये जयमल और फत्ता कौन थे? जो कि चित्तौड़ के इलाके में वीर गति को प्राप्त हुए थे। तो ऐसे इतिहास के जो वीरों की हाथी सवार मूर्तियां स्थापित हैं सूरजपोल के दोनों तरफ। मुख्य प्रवेश द्वार जो है उसे कर्णपोल कहते हैं और हिंदू मुस्लिम कला का समन्वय है जूनागढ़। इसे 33 करोड़ देवी देवताओं का मंदिर भी कहा जाता है। और दुर्ग के परिसर में रतन निवास है, रंग महल है, कर्ण महल है, अनूप महल है, छत्र निवास है, लाल निवास है और सुनहरी बुर्ज है, ठीक है। इसके अलावा विक्रम विलास भी है। तो जूनागढ़ के बारे में याद रखिएगा कि जूनागढ़ के बारे में बहुत एग्जाम में पूछा भी जाता है। बीकानेर में है, इसे हम लालगढ़ भी कहते हैं क्योंकि लाल पत्थरों से बना हुआ है, ठीक है। और किसने इसका निर्माण करवाया? महाराजा राय सिंह ने इसका निर्माण करवाया था। और दुर्ग में आंतरिक द्वार पर सूरजपोल दरवाजे पर इस दुर्ग के जो संस्थापक हैं राजा राय सिंह, तो इनकी प्रशस्ति उत्कीर्ण है। और दोनों तरफ जो है, जो जयमल और फत्ता हैं, उनकी हाथी सवार मूर्तियां स्थापित हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो किला है वह है भटनेर दुर्ग। कैसा है? धानवन दुर्ग है।
और कहाँ पर है? हनुमानगढ़ में। यह राजस्थान के उत्तरी सीमा पर बना हुआ है भटनेर दुर्ग और इसे भूपत भाटी ने बनवाया था, ठीक है, याद रख पाएँगे भूपत भाटी और भटनेर दुर्ग। सबसे ज्यादा विदेशी आक्रमण जो है वो यहीं पर हुए हैं, क्योंकि राजस्थान की जो पश्चिमी सीमा है तो वह किससे लगती है? पाकिस्तान से लगती है, ठीक है। और हनुमानगढ़ जो है वो सबसे उत्तरी सीमा पर है राजस्थान के, तो यहाँ से जो है आक्रमण होते रहते थे। तो सबसे ज्यादा विदेशी आक्रमण जो है इस दुर्ग ने झेले हैं। तो देखिए महमूद गजनबी जो है इसने सबसे पहले 1001 में यहाँ आक्रमण किया था। तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर लंग ने भी यहाँ आक्रमण किया। उसके बाद पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में कामरान ने आक्रमण किया। 1805 ईस्वी में 1805 ईस्वी में सूरत सिंह ने इसको विजित किया भटनेर दुर्ग को और इसका नाम क्या रख दिया? हनुमानगढ़, जिसको हम जिले के रूप में बोलते हैं। तो हनुमानगढ़ नाम किसने रखा? सूरत सिंह ने रखा, ठीक है, भटनेर दुर्ग को विजित करके। कब? 1805 ईस्वी में। तो ये कुछ भटनेर दुर्ग के बारे में याद रखें। और तैमूर ने इस दुर्ग को भारत का सर्वश्रेष्ठ किला बताया। किसने? तैमूर ने, ठीक है। पूछा जा सकता है भारत का सर्वश्रेष्ठ किला किसने बताया? तैमूर ने, क्योंकि सर्वाधिक आक्रमण जो है इसी दुर्ग ने झेले थे, भटनेर दुर्ग ने। नेक्स्ट देखिए चूरू का किला। चूरू का किला, इसका निर्माण जो है कहाँ हुआ है? चूरू में हुआ है। और चूरू के जो ठाकुर कुशाल सिंह हैं, इन्होंने सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में इस किले का निर्माण करवाया। तो इसके निर्माणकर्ता याद रखेंगे कुशाल सिंह। तो देखिए जो किले होते थे उनको पाने की लालसा जो है वो बनी ही रहती थी और यहाँ पर आक्रमण जो है वो किए ही जाते थे। जो भी आक्रमण करके इन किलों को विजित कर लेता था तो वही शक्तिशाली कहलाता था। तो 1814 में बीकानेर राज्य की जो सेना थी इसने चूरू राज्य को चारों ओर से घेर लिया और तोपों से गोलियाँ बरसाईं, ठीक है। तो जवाब में दुर्ग से भी गोले बरसाए गए, लेकिन एक समय क्या हुआ कि दुर्ग में गोले जो हैं तो वो खत्म हो गए, क्योंकि गोले बनाने का जो शीशा था वही समाप्त हो गया। तो जब गोले बनाने का शीशा समाप्त हुआ तो चांदी के गोले बरसाए गए। तो क्या हुआ कि कुछ समय बाद जो है गोले बनाने के लिए जो शीशा था वो समाप्त हो गया। तो यहाँ के जो सेठ साहूकार थे, जन सामान्य थे, तो वो अपने अपने घरों से चांदी लेकर आते हैं और जो ठाकुर थे उनके सामने रख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर शीशे की जगह जो है चांदी का यूज किया जाता है और फिर दोबारा से गोले बरसाए जाते हैं। तो ये जो लाइन है आप याद रखेंगे कि ऐसा कौन सा दुर्ग था जहाँ पर जब सीसा समाप्त हो गया था तो चांदी के गोले जो है वो शत्रुओं पर बरसाए गए थे। तो वह था चूरू का किला, ठीक है, और शत्रु हार कर जो है वो वापस चला गया था। तो ऐसा था चूरू का किला और यहाँ के ठाकुर कुशाल सिंह, ठीक है, याद रखेंगे इस चीज को। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है जल दुर्ग या जिसे हम औदुक दुर्ग भी कहते हैं। तो औदुक का अर्थ भी क्या होता है? जल। तो जल दुर्ग कौन से होते हैं? जो कि विशाल जल राशि से घिरे होते हैं। तो इसमें सबसे पहले आता है गागरोन दुर्ग, और ये कहाँ पर है? झालावाड़ में है। मुकुंदरा की पहाड़ी पर बना हुआ है, आहू और काली सिंध नदियों के संगम पर। इसका निर्माण जो है वह ग्यारहवीं सदी में परमार शासकों ने करवाया और उनके नाम पर ही यह डोडगढ़ या धूलरगढ़ कहलाया, ठीक है। तो जब इसका निर्माण पहले करवाया गया था तो इसका क्या नाम था? डोडगढ़ या धूलरगढ़, ठीक है। तो यहाँ पर ये दुर्ग जो है इसके बाद जो है खींची जो चौहान होते हैं उनके अधिकार में आ जाता है। तो देवन सिंह खींची जो हैं ये डोर शासक बीजल देव से इसे जीत लेते हैं और इसका नाम रख देते हैं गागरोन। 1303 ईस्वी में जैत्र सिंह के समय जब अलाउद्दीन खिलजी का यहाँ पर आक्रमण होता है तो उसे भी यहाँ पर सफलता नहीं मिलती है। तो अलाउद्दीन खिलजी जो है वह भी आक्रमण करता है 1303 ईस्वी में। किसके समय करता है? जैत्र सिंह के समय करता है, लेकिन वो सफल नहीं हो पाता है। किले के बाहर सूफी संत हमीदुद्दीन चिश्ती की दरगाह बनी हुई है, जो मीठे शाह की दरगाह के नाम से प्रसिद्ध है। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है और जो कि एग्जाम में पूछी भी जाती है कि मीठे शाह की दरगाह जो है वह किस दुर्ग में है, तो यह गागरोन दुर्ग में है, याद रखेंगे। इसके साथ जो संत पीपा हैं इनकी छतरी भी यहाँ पर बनी हुई है और संत पीपा के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ चुके हैं। कोटा शासक दुर्जन साल ने यहाँ पर मधुसूदन मंदिर बनवाया और झाला जालिम सिंह ने जालिम कोट का निर्माण करवाया, यानी कि चारों तरफ जो है वो पर कोटे का निर्माण करवाया था। सिक्के ढालने का टकसाल भी यहाँ पर है। अकबर ने पृथ्वीराज राठौड़ को यह किला दिया जिसमें उन्होंने बेली किशन रुक्मणी ग्रंथ लिखा था। तो इन्होंने एक और ग्रंथ लिखा था पृथ्वीराज राठौड़ ने, दसम भागवतरा दूहा और गंगा लहरी, ठीक है। लेकिन इन्होंने इस दुर्ग में बेली कृष्ण रुक्मणी री ग्रंथ लिखा था। किसने? पृथ्वीराज राठौड़ ने, ठीक है। और इन्हें डिंगल का हेरोज भी कहते हैं, तो ये थोड़ा सा याद रखिएगा। तो ये पृथ्वीराज राठौड़ जो है वो बीकानेर के शासक थे। यहाँ पर प्रमुख साके होते हैं।
1423 ईस्वी में अचल दास खींची और मांडू यानी जो कहाँ है मालवा में, तो मालवा के सुल्तान होसंग शाह और अचल दास खींची के बीच में युद्ध होता है। अचल दास खींची वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं और महिलाओं द्वारा यहाँ जौहर किया जाता है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि यहाँ पर जो है साका हो रहा है। साका का मतलब ये है कि यहाँ पर अचल दास खींची के द्वारा किया गया केसरिया और महिलाओं ने किया जौहर, तो जब ये दोनों मिल जाते हैं तो हो जाता है यहाँ पर शाका। ठीक है, 1444 ईस्वी में अचल दास खींची का बेटा होता है पालड़सी और ये दोबारा से मालवा के जो सुल्तान होते हैं, मांडू के सुल्तान महमूद खिलजी प्रथम, इनसे युद्ध करता है अपने पिताजी की मौत का बदला लेने के लिए। और सुल्तान जो है विजयी होकर इस दुर्ग का नाम जो है वो क्या रख देता है, मुस्तफाबाद रख देता है। ठीक है, तो अचलदास खींची का जो बेटा होता है वह भी इस युद्ध में मारा जाता है और जो सुल्तान होता है महमूद खिलजी प्रथम वह विजयी हो जाता है और इस दुर्ग का नाम रख देता है मुस्तफाबाद। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखेंगे। नेक्स्ट जो दुर्ग है वह है भैंसरोडगढ़। भैंसरोडगढ़ जो दुर्ग है वह कहाँ है? चित्तौड़ में, और यह चंबल और वामनी नदियों के संगम पर है, तो इसीलिए इसे जल दुर्ग कहा जाता है। कर्नल जेम्स टॉड के अनुसार इस किले का निर्माण भैंसा शाह नामक व्यापारी और रोड़ा चारण, इन दोनों ने मिलकर करवाया था। तो ये क्या थे? व्यापारी थे, और इनके व्यापारिक जो काफिले थे यहाँ पर जो पर्वतीय लुटेरे थे वो लूट लिया करते थे, तो इस वजह से अपने व्यापारिक काफिले की रक्षा करने के लिए इन्होंने भैंसरोडगढ़ का निर्माण करवाया था और इसे राजस्थान का वेलोर कहा जाता है। किसे? भैंसरोडगढ़ को। कहाँ पर है? चित्तौड़ में। नेक्स्ट देखिए शेरगढ़। शेरगढ़ जो है वह है धौलपुर में और इसका निर्माण कुषाण काल में हुआ था, मालदेव ने करवाया था और शेरशाह सूरी के नाम पर इसका नाम शेरगढ़ रखा गया। तो याद रख सकते हैं शेरगढ़ शेरशाह सूरी। और इस किले में भारत का सबसे बड़ा घंटा घर है, ये थोड़ा याद रखेंगे। एक और शेरगढ़ है और वह है बारां जिले में, तो यह परवन नदी के किनारे पर है। ठीक है, और यहाँ हमने जब दूसरा देखा था शेरगढ़, वो कहाँ था? धौलपुर में, और इसका निर्माण करवाया था कुषाण काल में किसने? मालदेव ने। और शेरगढ़ जो बारां में है यह भी शेरशाह सूरी के नाम पर ही इसका नाम शेरगढ़ रखा गया और इसका जो प्राचीन नाम था वह था कोसवर्धन गढ़। कंफ्यूज नहीं होना है, धौलपुर का जो शेरगढ़ है वह अलग है और बारां का जो शेरगढ़ है अलग है। दोनों ही शेरशाह सूरी के नाम पर ही बनाए गए, लेकिन प्राचीन नाम जो है कोशवर्धनगढ़ है वह किसका है? जो बारां जिले में बना हुआ है शेरगढ़।
अगला है पारिख दुर्ग। तो हमने सबसे पहले देखा था गिरी दुर्ग के बारे में। गिरी दुर्ग ऐसे दुर्ग जो कि पर्वत पर बने होते हैं। दूसरा जो हमने देखा था कौन सा? धानवन दुर्ग, जो कि मरुभूमि में बने हुए होते हैं। ठीक है, जैसलमेर का दुर्ग हमने पढ़ा। नेक्स्ट हमने देखा था जल दुर्ग, जिसे हम औदुक दुर्ग भी कहते हैं, जो कि बहुत बड़ी जो जलराशि होती है उससे घिरे होते हैं। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करती हूँ। इसके बाद आपका एक और वीडियो आएगा और यहाँ पर राजस्थान के जितने भी दुर्ग होंगे वो सभी पूरे यहाँ हो जाएंगे। ठीक है, और राजस्थान के दुर्ग के संबंध में एक भी सिंगल क्वेश्चन इन नोट्स के बाहर नहीं जाएगा आपका, तो आप लोग बार-बार इनको पढ़िए, रिवाइज करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.